नमस्कार, good morning everyone, welcome to the online platform of Law Prep Judiciary. देखिए, आज मैं दो बड़े अनाउंसमेंट करने वाला हूं। सबसे पहले, ठीक है, हाँ, क्लास के बीच में भी करूंगा और क्लास के एंड में भी करूंगा, क्योंकि एक एक स्टूडेंट तक ये पता होनी चाहिए बात कि ये जो क्लासेज हैं ये आप लोगों के लिए है। आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, Law Prep Judiciary fastest growing YouTube channel है, राइट। इसी के साथ में एक बहुत ही बड़ी क्लास कल की तारीख में, यानी कि टेन थर्टी है ना, कल टेन थर्टी में लीगल करंट अफेयर्स कराऊंगा। साथ ही में क्या कराऊंगा, देखो यहां पे, with recent judgments and case laws. तो कल की क्लास है बहुत ही जरूरी। अब ऑब्वियसली दो घंटे से ऊपर की तो ये क्लास होगी ही होगी, मान के चलिए दो घंटे की तो ये है ही क्लास, ठीक है। हाँ, इसी के साथ में ये है कल की क्लास, यानी कि आज क्या तारीख है, ट्वेंटी टू है, तो कल ट्वेंटी थ्री, आज ट्वेंटी थ्री हो गई, क्या बात कर रहे हो, आपका एग्जाम तो बहुत ही पास आ रहा है, राइट। तो कल है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर को तो हमारी ये वाली क्लास है, और ट्वेंटी फाइव की बात करें तो ये एक बहुत ही ऐतिहासिक क्लास होने वाली है, English grammar with Surya sir, ठीक है। बेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स होगी इसके अंदर, सारे State Judiciary के लिए ये अवेलेबल है, राइट। हाँ, बिल्कुल परफेक्ट। अब आइए अगले अपने स्टार्ट करते हैं हमारी इस क्लास को। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने कि जो टाइटन है, Titan is the largest moon of, किसका मून, कौन से मून का है बताना है, फटाफट से बताएं जी। Okay, Titan is the largest moon of Saturn. Saturn का लार्जेस्ट मून है और सैटर्न के पास टोटली वन फोर्टी फाइव मून्स हैं, मैंने आपको बता रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who got the Gita translated into Persian? हाँ हाँ, ऐसा मतलब कि कौन पर्सन था जिसने भगवत गीता को पर्शियन के अंदर ट्रांसलेशन किया। पर्सन का, पर्शियन का मतलब होता है फारसी, ठीक है। हाँ, शाहजहां, अकबर, मुराद या दारा शिकोह। तो जो क्या नाम है उन पर्सन का, औरंगजेब के बड़े भाई सबसे, और शाहजहां के बेटे दारा शिकोह, ठीक है। हाँ, इन्होंने ही लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who is regarded as the second Alexander? फटाफट से बताना है कि जो सेकंड अलेक्जेंडर है ये किसे कहा जाता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। हाँ, who is regarded as the second Alexander? <clears throat> It's Alauddin Khilji. Alauddin Khilji का असली नाम जो था बचपन का अली गुरुशास्प था। क्या नाम था? अली गुरुशास्प। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who among the following, actually मैंने देखा है ये ट्रेंड आपके uh, Jharkhand Judiciary का कि एक क्वेश्चन आ जाता है दिल्ली सल्तनत या फिर uh, मुगल सल्तनत से, एक क्वेश्चन आने की संभावना है। हाँ, who among the following establish Delhi as the capital of Sultanate? तो दिल्ली को कैपिटल किसने बनाया पहली बार? तो वो बिल्कुल इल्तुतमिश थे, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक की कैपिटल तो क्या थी? लाहौर। ठीक है, हाँ लाहौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, और एकमात्र दिल्ली की महिला शासिका वो है Razia Sultan. Under which article was the Finance Commission of India establish? Finance Commission की बात करें तो अभी का सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन है, है ना, और अरविंद जी पगारिया जो है अभी के इधर के चेयरमैन हैं। प्रेसिडेंट रिकमेंड करते हैं तभी ये बनता है, और आर्टिकल हाँ 280 के अंदर ये है। Next question, the Wailing Wall is located in October 2023 का करंट अफेयर्स। देखिए जो जो मैं पढ़ता हूँ वैसा वैसा आपके लिए भी लेके आ जाता हूँ मैं जी। तो वेलिंग वॉल की अगर हम बात करते हैं, बहुत ही ज्यूस वालों का और अरब्स वालों का, हाँ ये मतलब बहुत ही डिस्प्यूटेड पॉइंट है, ठीक है, इजराइल के अंदर आता है ये। हाँ, the Wailing Wall is located in the city of Jerusalem, Jerusalem के लिए है ना, option number C right. Christians का भी माना जाता है, यानी कि क्रिश्चियंस, अरब्स और ज्यूस तीनों का एक तरह से मक्का टाइप कह सकते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, कुछ किताबें हैं जो आपको रटनी है, रटनी पड़ेगी। हाँ, एक क्वेश्चन आ जाए तो फिर मजा आ जाए। आ, मुद्रा रक्षा जो किताब है वो किसने लिखी है? विशाख दत्त ने। राजतरंगनी लिखी है कलहन ने। राजतरंगनी के अंदर कश्मीर के बारे में लिखा गया है। बुद्ध चरित्र लिखी है अश्वघोष ने, very important personality, current affairs में आया था। हाँ, वराहमिहिरा ने लिखी है हाँ आ, बृहद संहिता, ठीक है, वराहमिहिरा पर्सन है, हाँ, और ये बुक है, ठीक है, उल्टा हो गया बट कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिज्ञानम शकुंतलम, विक्रम उर्वशी, रघुवंशम, मेघदूत, मेघदूत ये सब किसने लिखी है? कालिदास ने। आ, कालिदास को हम शेक्सपियर ऑफ इंडिया भी कहते हैं, शेक्सपियर ऑफ इंडिया।
ठीक है, हाँ, सूर्य सिद्धांता और आर्यभट्टम ये किसने लिखी है? दोनों आर्यभट्ट ने लिखी है। आर्यभट्ट खड़े खड़े जो है यहाँ पे, हाँ मतलब बहुत कुछ प्लैनेट्स और मूवमेंट्स बता सकते थे, प्लैनेट्स और सन एस्ट्रॉइड्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचतंत्र लिखी है विष्णु शर्मा ने, not in current affairs. Indica लिखी है मेगस्थनीज में, सदाबहार क्वेश्चन। अर्थशास्त्र कौटिल्य, विष्णुगुप्त, चाणक्य सब एक ही हैं। चरक संहिता लिखी है चरक ने, लीलावती लिखी है भास्करा टू ने। ये दो करंट अफेयर्स में, ये मतलब ये दो सदाबहार क्वेश्चन है। हाँ, we should say Shakespeare as Kali, my God, आप तो भारी पर्सनैलिटी है Vijay Lakshmi. Yes we can say Shakespeare is the Kalidas of England. गजब ही हो गया है कि नहीं? सोच बदलो। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये एग्जाम के अंदर आ रखा है आपके, ठीक है, Jharkhand Judiciary में आ रखा है। अष्टाध्यायी लिखी पाणिनि ने और महाभाष्य लिखी पतंजलि ने, ठीक है। इस बार का करंट अफेयर्स में ये था, गीता गोविंद किसने लिखी है? जयदेव ने। मृच्छकटिका शूद्राका ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ देखिए, दिल्ली सल्तनत की अगर हम बात करते हैं तो शुरुआत होती है गुलाम डायनेस्टी। गुलाम डायनेस्टी को स्लेव डायनेस्टी भी कहते हैं, स्लेव डायनेस्टी को आ, इल्बारी डायनेस्टी भी कहते हैं और इल्बारी डायनेस्टी को ममलुक वंश भी कहते हैं, ठीक है। हाँ, इन सब का मतलब एक ही होता है। तो स्लेव डायनेस्टी की बात करें अगर हम, तो वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। ये वही थे जिन्होंने कुतुब मीनार का निर्माण कराया था इनके गुरु कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में, ठीक है। हाँ, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश आए, रजिया सुल्तान आए और उसके बाद में सेकंड फाउंडर की बात करें अगर हम, फर्स्ट फाउंडर तो पूछते ही हैं एग्जाम में, आजकल सेकंड फाउंडर अलग पूछने लग गए हैं। Second founder of slave dynasty की बात करें तो वो थे बलबन, जिन्होंने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी का यूज किया था। खिलजी डायनेस्टी की अगर हम बात करें, हाँ तो फटाफट बताएं कि इनके फाउंडर का, सॉरी मैं ही बता देता हूं, कोई बात नहीं। हाँ, जलालुद्दीन खिलजी, जिनको मारा था अलाउद्दीन खिलजी ने। तुगलक डायनेस्टी की बात करें तो ये थे गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक के बाद मोहम्मद बिन तुगलक आए और मोहम्मद बिन तुगलक के बाद में आ, क्या नाम है, फिरोज शाह तुगलक आए। तीनों ही फेमस पर्सनैलिटीज।
आ, सैयद डायनेस्टी का कहीं इतना किताबों में नहीं है, ऐसा लगता है कि शायद जला दिया या कोई बात हो गई, ठीक है। हाँ, खिजर खान सबसे ज़्यादा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में लिखा है क्योंकि उसने पीछे के पन्ने को जला दिया, हाँ, और खुद के इतिहास को रख लिया। ये सच भी है और उसने अपनी किताब में ऐसा लिखा भी है, लिखवाया है मतलब। लोधी डायनेस्टी के फाउंडर का नाम है बहलोल लोधी। बहलोल लोधी के बाद आए सिकंदर लोधी जिसने आगरा का फाउंडेशन किया था, और उसके बाद जो लास्ट थे वो थे इब्राहिम लोधी जिसने पानीपत का युद्ध लड़ा था। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये हमारा क्या है, दिल्ली सल्तनत खत्म, ठीक है। सबकी कैपिटल क्या थी? दिल्ली। सिर्फ एक भाई इसकी जो थी क्या थी, लाहौर। और बीच में एक वो जो होशियार राजा आया था, मैंने आपको बताया ही था, मोहम्मद बिन तुगलक, उन्होंने अपनी कैपिटल दौलताबाद कर दी थी। दौलताबाद मीन्स मध्य प्रदेश के अंदर। Next, under whose governor generalship the revolt of 1857 occurred? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन गवर्नर जनरल था? फटाफट से बताना है, जल्दी से बताएं। हाँ, अठारह सौ सत्तावन के आ, युद्ध में कौन आ, गवर्नर जनरल था? लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड, बिल्कुल सही इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए। हाँ, और इसी के बाद में मैंने कल ही बताया था आपको, जैसे ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह खत्म हुआ तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया और इसी को वाइसरॉय बना दिया। तो जो फर्स्ट वाइसरॉय थे वो भी कौन थे? लॉर्ड कैनिंग ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who was the founder of the Indian National Congress? Oh my God, Indian National Congress के फाउंडर का नाम बताना है, जल्दी से बताएं, फटाफट से बताएं। हाँ, इंडियन नेशनल कांग्रेस के फाउंडर का नाम। Very good. Gopal Krishna Gokhale was political guru of Gandhi ji. Allan Octavian Hume का मतलब also known as A O Hume, ठीक है, ये कांग्रेस के स्टार्टिंग थे, ठीक है। फर्स्ट प्रेसिडेंट की अगर हम बात करते हैं तो वो थे डब्ल्यू सी बैनर्जी, ठीक है। और इस समय के जो वाइसरॉय थे जिन्होंने परमिशन दी थी आईएनसी खोलने की, हाँ, तो वाइसरॉय का नाम था लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन। ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। Next question, who among the following is called the father of Indian archaeology? First archaeological survey of India 1761 के करीब, यानी 1761 में ही था, आ, क्या नाम है, कोलकाता के अंदर ओपन हुआ था। और इनके जो फर्स्ट गवर्नर जनरल या फिर फर्स्ट चेयरमैन की बात करें तो वो थे Alexander Cunningham, option number A, बिल्कुल सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और ये जो जेम्स प्रिंसेप था ना, हाँ, इन्होंने अशोका के इंस्क्रिप्शंस को डेसिपेट किया था, यानी कि पता लगाया था किस तरह से है अशोका इंस्क्रिप्शंस के बारे में, पहली बार पता लगाया। Next question, Achievement of Samudragupta, Samudragupta Napoleon of India, Gupta dynasty के बोला जाता है इन्हें। इन इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन, समुद्रगुप्त के अचीवमेंट के बारे में इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन पे लिखा गया है, ये भी ठीक है। इट वॉज रिटन बाय, किसके द्वारा लिखा गया था? तो मुझे बताओ, समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट का नाम हरिसेन था, तो इसी ने लिखा होगा ना। समुद्रगुप्त जो है वीणा के बहुत ही शौकीन थे, ठीक है, हाँ, कवि भी, कविताएं भी बहुत अच्छी लिखते थे। हाँ, आ, समुद्रगुप्त की एक खास बात है, ये एक्चुअली क्या है, आपने बाहुबली देखी है, बाहुबली के अंदर जो बचपन से वो क्या है कि होशियार होता है, वैसे ही समुद्रगुप्त भी था। समुद्रगुप्त को आ, लिटरेचर का ज्ञान था, सब कुछ अच्छे से, मतलब बहुत सारी लैंग्वेजेस जानते थे। आ, तीर अंदाजी के अंदर औसम थे ये, आ, तलवारबाजी में औसम थे, युद्ध नीति के अंदर बहुत औसम थे, कविताओं के अंदर और वीणा बजाने में औसम थे। तो अब आप सोच लीजिए समुद्रगुप्त का level. The oldest book in the world, सबसे पुरानी बुक पूरी दुनिया में कौन सी है? तो सीधा सीधा क्वेश्चन है ये, हाँ जी, पूरी दुनिया में सबसे पुरानी किताब ही ऋग्वेद है, ठीक है, वेदों में वेद Rigveda, option number C. Next question, which was the capital of Magadha? Oh my god, Magadha की कैपिटल तो पाटलिपुत्र है, है कि नहीं? मगध की कैपिटल तो पाटलिपुत्र है, बट यहां तो पाटलिपुत्र का ऑप्शन ही नहीं है, ये तो चंपा, राजगृह, वैशाली और प्रतिष्ठान लिखा है, है ना? तो वैशाली होगा इसका आंसर, और तो क्या है, राइट? तो वैशाली को काट देते हैं, वैशाली नहीं है आंसर। हाँ, एक्चुअली जो बिंबिसार थे ना, बिंबिसार पहले डायनेस्टी, हर, हर्यंक डायनेस्टी के फाउंडर थे बिंबिसार, और वो मगध को रूल करते थे सबसे पहले। फर्स्ट, फर्स्ट रूलर की बात करें तो उनकी कैपिटल का नाम है राजगृह, ठीक है। फिर उनके बेटे ने चेंज कर दी थी कैपिटल, फिलहाल राजगृह है। ओके, इसी के साथ एक और चीज बतानी है, हाँ, कोशाला करके भी एक महाजनपद था, कोशाला करके, इसकी कैपिटल जो थी, एक तो थी अयोध्या, एक और कैपिटल थी, उसका नाम बहुत जरूरी है, ठीक है, श्रवस्ती। क्या नाम है? श्रवस्ती। ये थोड़ा सा याद रखिएगा, प्राचीन जमाने का क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। By which ruler Pataliputra was chosen as the capital for the first time? देख लो यहां पे, ठीक है, पाटलिपुत्र पहली बार कैपिटल, हाँ, कहां पे थी? राइट, फटाफट बताना है। कनिष्क, उदायीन, काल अशोक या फिर अजात शत्रु। हाँ, जी बिल्कुल, तो इसका आंसर है उदाईन। उदाईन ने ही क्या किया था, पाटलिपुत्र को पहली बार कैपिटल बनाई थी और उसके बाद फिर शेर शाह सूरी आए, उन्होंने नाम चेंज करके पटना कर दिया और अभी तक पटना है। Next question, Gautam Buddha belonged to which clan? जो भगवान बुद्ध है, एनलाइटेड वन है, है ना, वो आ, क्या कहते हैं, कौन से क्लैन को बिलोंग करते थे बताना है। गौतम बुद्ध कुरु, शाक्य, मौर्य या फिर ग्रंथरिका। तो गौतम बुद्ध को, हाँ, Gautam Buddha also known as Shakya Muni. अब इन्हें अगर शाक्य मुनि बुलाते हैं तो शाक्य क्लैन के ही होंगे ना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मैसोलियम ऑफ मियां तानसेन, ठीक है, ये मियां तानसेन तो नाम ही नहीं है इनका। मियां का टाइटल तो अकबर ने दिया और तानसेन का टाइटल किसी राजा और ने दिया था, ठीक है। इनका असली नाम तो रामतनु पांडे है। हाँ, तो इनकी मध्य प्रदेश के अंदर कहाँ पर है, तो ग्वालियर के अंदर है।
Hello dear students, actually क्या हुआ कि जो मियाँ तानसेन है ना, हाँ, इनका भूत आ गया था यहाँ पे, तो इस वजह से क्लास क्या है कि थोड़ी सी बीच में रुक गई। हाँ, इनसे बात करके इनको बहुत ही नॉर्मल तरीके से मैंने इनको भेज दिया वापस। हाँ, तो इनकी जो कब्र है ये ग्वालियर के अंदर है और बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी थे। इन्होंने कहा कि आपने मेरी तारीफ़ नहीं करी, अब बस थोड़ा सा कमेंट दिखा दीजिए एक बार। हाँ, इन्होंने कहा कि आपने मेरी तारीफ़ नहीं करी कि मैं जब गाता था, हाँ, तो वर्षा होती थी, तो वही बात है ये बिल्कुल ठीक है। चलो कोई नहीं, हाँ राइट, नहीं नहीं अच्छे पर्सन है ये तो, बहुत अच्छे पर्सन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, who has done GKP, एक बार क्वेश्चन दे। हाँ, who is there prepare. चलो हाँ, in the battle of Khanwa, देखिए बाबर ने भी बहुत सारे युद्ध लड़े थे। एक तो 1526, एक 1527, एक 1528, एक 1529 और 1530 में क्या हो गई, डेथ हो गई। ठीक है, सबसे पहला जो युद्ध था वो था पानीपत का। ठीक है, जो सबको पता है इब्राहिम लोदी के साथ जीता। और ये बाबर ऐसा पर्सन था कभी भी हारता नहीं था। ठीक है, हाँ, सेकंड 1527 के अंदर किसका युद्ध हुआ, खानवा का युद्ध हुआ, फिर चंदेरी का युद्ध हुआ, और फिर किसका हुआ था, आ, घाघरा का युद्ध। ठीक है, हाँ, ये टोटली है। तो फिलहाल बैटल ऑफ खानवा जो है वो किसके साथ हुआ था, राणा सांगा के साथ में। ठीक है, राणा सांगा। आ, चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय के साथ हुआ था और घाघरा का युद्ध अफगान लोगों के साथ में हुआ था। फिर 1556 में सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, अकबर ने भी कोई लड़ाई नहीं हारी, right. The city of Jaunpur was founded in the memory of. देखिए एक पर्सन थे जिनका नाम था जौना खान। क्या नाम था भाई? जौना खान। एक्चुअली ये जो जौना खान थे, हाँ, आ, ये आ, ब्रदर थे, कजन, कजन ऑफ फिरोज शाह तुगलक। तो फिरोज शाह तुगलक ने इनकी याद में ये बनाया था। ठीक है, तो वो और कोई नहीं, मोहम्मद बिन तुगलक की याद में बनाया गया था। बनाया किसने था? फिरोज शाह तुगलक ने। किसके लिए बनवाया था? मोहम्मद बिन तुगलक। उन्हीं का नाम जौना खान था, राइट। वाइजेस्ट फूल जिसे उपाधि दी जाती है। Next question, which sultan of Delhi founded and built the fort of Siri? Siri का किला किसने बनवाया था बताना है। ठीक है, हाँ, सिरी का किला किसने बनवाया था, फटाफट बताएं।
अलाउद्दीन खिलजी, बिल्कुल इसका आंसर अलाउद्दीन खिलजी ही है, ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, who wrote biography of Humayun? आ, देखो मैं आपको एक बताता हूं, एक थी बाबरनामा, ठीक है, एक थी हुमायूं नामा, है ना, एक थी अकबरनामा और एक थी तुजुक ए जहांगीरी, ठीक है। हाँ, अपने को बाकी याद नहीं रखना। Your mother's Rosebud, अच्छा हाँ ठीक है। तो who wrote biography of Humayun, तो गुलबदन बानो बेगम ने लिखी थी, ठीक है। बाबर और जहांगीर एकमात्र ऐसे मुगल सल्तनत थे जिन्होंने अपनी खुद की आत्मकथा लिखी, और अकबरनामा लिखी थी हाँ अबुल फजल ने, ठीक है, अबुल फजल। हाँ गोल्डन, हाँ ये हुमायूं की बहन थी गुलबदन बानो बेगम। और गोल्डन पीरियड ऑफ लिटरेचर की अगर हम बात करते हैं तो वो अकबर के समय को करते हैं। उस समय बहुत सारे ट्रांसलेशन हुए थे और अकबर ने कभी भी किसी चीज़ का ट्रांसलेशन का मना नहीं किया। Which was the second capital of Akbar? देखिए पहली कैपिटल तो अगर बात कहें तो वो आगरा ही थी सबकी, ठीक है। पूछा है सेकंड कैपिटल कौन सी है, ठीक है, अकबर की सेकंड कैपिटल दिल्ली, आगरा, फतेहपुर सीकरी या फिर पटना। तो इन्होंने खुद ने बनाई फतेहपुर सीकरी। फटाफट से बताएं फतेहपुर सीकरी के गेट का नाम क्या है, जल्दी से बताएं फतेहपुर सीकरी के गेट का नाम क्या है। Next question, the Mughal architecture, architecture तो सबसे ज्यादा एकमात्र जो फेमस चीज बनाई ताजमहल, हाँ आ, वो सब जो है यहाँ पे शाहजहां, ना ना इंडिया गेट थोड़ी ना है, बुलंद दरवाजा, हाँ फतेहपुर सीकरी का जो बुलंद दरवाजा है, हाँ वो वो है इसका गेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैंने आपको बता ही दिया था, कल की क्लास है ये, कल की, कल की क्लास मिस नहीं करनी है, चाहे रिकॉर्डेड देखो चाहे लाइव देखो, जैसे देखो वैसे देखो, बट ये साढ़े दस बजे क्लास होगी, इसको मिस नहीं करना, ठीक है। हाँ इंग्लिश ग्रामर की क्लास अगले दिन है संडे को, ध्यान रखिएगा। इंग्लिश सबसे पहला question, who broke the window pane? Window pane जो है किसने तोड़ा? एक्टिव से पैसिव में बदलना है। हाई लेवल का क्वेश्चन है, आने की संभावना कम है लेकिन कम है, ठीक है, हाँ इतने कम है जी। एक्चुअली हिस्ट्री के अंदर कुछ भी आ सकता है, अब क्या कर सकते हैं, हाँ इसीलिए सारा ही कराना पड़ता है, ठीक है। तो हु का हो जाएगा बाय हुम, ठीक है, बाय होम हो जाएगा, तो ये कट हो गया। ठीक है, जब हम क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस लगाते हैं, क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस, तो उसके साथ में हेल्पिंग वर्ब सबसे आगे आता है। तो वॉज हेल्पिंग वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ये हेल्पिंग वर्ब है, बट ये पास्ट सिंपल का है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A, by whom was the window pane broken. जिसको एक्टिव पैसिव नहीं आता है, हाँ, वो परसों की क्लास को देख लीजिएगा। ठीक है, परसों जो क्लास होने वाली है संडे को, उसमें मैं इंग्लिश ग्रामर पूरी कराऊंगा एक बार। ठीक है, you must take the victim to the hospital. ठीक है, you must take the victim to the hospital का मतलब क्या है? आ, मस्ट का हो जाता है मस्ट बी, कैन का हो जाता है कैन बी, शुड का शुड बी, कुड का could be, मे का मे बी। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा, option number D, the victim must be taken to the hospital. Next question, please wash all the dishes. देखिए जब यहां पे लिखा हुआ आता है प्लीज, ठीक है, हाँ, तो इसको तो क्या है, छेड़ना ही नहीं है, इसको तो एज it is लिखना है। प्लीज की जगह लिखना है यू आर रिक्वेस्टेड टू, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू लगाना बहुत जरूरी है, ध्यान रखिएगा। तो यू आर रिक्वेस्टेड टू लगाया प्लीज की जगह और पीछे का एज it is लिख दिया। ये वाला क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है, पिछली बार तो नहीं आया था, उससे बहुत पहले की बात हो रही है, तब आया था। तो you are requested to wash all the dishes, यानी कि बर्तन, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें से करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, फटाफट से बता दीजिए करेक्ट स्पेलिंग क्या है। हाँ जल्दी से। हाँ, इसका आंसर है affidavit, option number D affidavit is the right answer. Next question पे चलते हैं। They said we are practising for the next match. देखिए यहां पे, हाँ, they said that, देखो मैं पहले ट्रिक बता रहा हूं, they said that, हाँ तो ये डैट हट गया तो ये कट गया, ठीक है, हाँ दे का दे होगा, ठीक है, ये दे का दे, ये तो बिल्कुल ही कट गया तो इसको तो काट ही देते हैं। दे के साथ में आर का पास्ट होता है वर, आंसर खत्म। समझ गए बात को? इस तरह से ही ट्रिकली करना है अपने को। सेम यही चीज ट्रिक जो है मैं उस दिन संडे को कराऊंगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आपको इंग्लिश ग्रामर नहीं आती, रूल याद नहीं है, हाँ, तो भी हो जाएगा काम, इससे ज्यादा और क्या हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, थोड़ा सा अलग हाई लेवल, थोड़ा सा मतलब, आ, अलग लेवल की इंग्लिश पढ़ाऊंगा जो कि एकदम सिंपल लैंग्वेज में होगी। जी हाँ, कुछ आइडिया निकाला है मैंने। Call the first witness said the जज। जितने भी जुडिशरी के एग्जाम से, जितने भी, हाँ, जिसमें इंग्लिश आती है, सभी में ये क्वेश्चन आ रखा है फिक्स। हाँ, इसका आंसर क्या है? हाँ, द जज कमांडेड टू, तो जज के साथ कमांडेड टू लिखा, तो कमांडेड टू कहां लिखा आ रहा है ये, और पीछे as it is call the first witness, option number A बिल्कुल सही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डैट नहीं लगाना है, कमांडेड के साथ टू लगाना है। Next question, he said they will be using my car for the trip. He said that, तो he said that कहां तक आ रहा है? यहां सब जगह आ रहा है। दे का दे ही होगा, तो ये कट हो गया। विल का क्या हो जाएगा? वुड, तो विल का वुड हो गया, ये नहीं होगा, वुड हो गया। Would be using, would be using. My car का क्या हो जाएगा यहां पे? His car हो जाएगा, तो my car का क्या हो जाए? His car, option number A. जिसको नहीं आता है उसको परसों की क्लास देखनी जरूरी हो गई। Next question, the news dash not updated timely. ठीक है, the news dash not updated timely, फटाफट से बताना है। हाँ, द न्यूज इज, बिल्कुल the news is not updated timely, बिल्कुल परफेक्ट है इसका आंसर। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। They dash into their cars and drove away, वो अपनी कार में बैठे और चले गए। तो ड्रोव का मतलब क्या होता है? पास्ट। ठीक है, हाँ, ड्रोव का मतलब होता है पास्ट, तो ये प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है, आंसर ये हो जाएगा option number D. They got into their cars and drove, ना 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 ना, have got नहीं होगा। पास्ट का स्टेटमेंट है तो पास्ट ही लगेगा। Past means past, present और पास्ट साथ में कभी आता नहीं है। हाँ, आपका ऐसा हो सकता है कि आपका प्रेजेंट चल रहा है और पीछे पीछे आपका पास्ट भी चल रहा है, ये नहीं हो सकता। Next question, choose the sentence with the future perfect tense. देखिए, कल मैंने आपको बताया था फ्यूचर परफेक्ट टेंस का रूल, कल ही बताया था कि सबसे पहली चीज फ्यूचर परफेक्ट टेंस में होता है बाय, ठीक है, और दूसरी चीज क्या होता है?
Will have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये दोनों चीजें मैंने कल आपको बताई थी, ठीक है। तो बाय कहाँ पे आ रहा है, देखो बाय इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, यानी कि ये चारों में बाय आ रहा है। तो ये वाला मेथड नहीं चलेगा, ये वाला मेथड चलेगा। Will have किस किस में आ रहा है, will have, will have, will have किसी में भी नहीं आ रहा। ये क्या बात हो गई सर, अभी तो आपने ये किया और अब आप गड़बड़ कर रहे हो। तो विल की जगह शैल भी आ सकता है, कोई बात नहीं, विल और शैल दोनों फ्यूचर टेंस के होते हैं। तो यहाँ पे शैल हैव आ गया, तो शैल हैव कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में है। यहाँ पे बीन है इसीलिए ये नहीं होगा। आंसर क्या हो गया, option number A. Future perfect tense बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Rohan dash the movie before he read the review. ठीक है, रोहन ने मूवी देख ली थी रिव्यू पढ़ने से पहले ही। तो रेड पास्ट सिंपल, कल ही बताया है ये, है ना, बिल्कुल भी अलग नहीं है ये, कल ही बताया है। तो पास्ट सिंपल हो गया, तो यहां आएगा पास्ट परफेक्ट। और पास्ट परफेक्ट का मतलब क्या होता है, हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी। सेम चीज, कुछ भी अलग नहीं है। हाँ, यानी कि रोहन जो है, हाँ, रिव्यू पढ़ने से पहले ही मूवी देख चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, कौन सा टेंस बताता है use to express an action going on at some point in the past. Past में कोई काम चल रहा था, चलता था नहीं है, चल रहा था। फटाफट से बताना है क्या होगा इसका आंसर। हाँ, जस्ट अ सेकेंड, है ना। हम्म, जी, इसका आंसर क्या हो जाएगा, आ, past continuous tense, option number C है, पास्ट कंटिन्यूस टेंस। पास्ट में कोई काम चल रहा था। हाँ, C is the right answer. ना ना, ये नहीं है। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का मतलब तो ये है कि पास्ट में कोई काम चल रहा था जो अभी तक चल रहा था, वो होता है। इसका आंसर सी है। You and I dash the obligations, तो आई के साथ में जो जो चीजें आती है वो बताना है। सर दो ऑप्शन है, हाँ तो दोनों ही गलत है। हाँ ठीक है, हाँ, यू एंड आई के आई के साथ में या तो एम आता है या हैव आता है। ठीक है, एम के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती नहीं है, तो आंसर क्या हो गया, C. You and I have fulfilled the obligations, option number C बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हम्म।
Shyam and his brothers dash a famous sweet in shop in our neighbourhood. ठीक है, हाँ, श्याम एंड his brothers जो है एक शॉप है हमारे, फेमस स्वीट शॉप है हमारे घर के पास। ठीक है, हाँ, तो इज आएगा, इज, क्योंकि ये पूरी जो शॉप है ना, इस शॉप का नाम है, ब्रदर्स नहीं लगाना है। आंसर क्या है? इज। इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट, और एक नहीं हजारों स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, तो इज ही आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Choose the present indefinite tense. Present indefinite tense का मतलब होता है प्रेजेंट सिंपल, और प्रेजेंट सिंपल में सिंगुलर के साथ S E I S form आती है और प्लूरल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। ठीक है, ही हैड बीन स्लीपिंग का क्या हो जाएगा? हाँ, तो ये नहीं होगा प्रेजेंट सिंपल, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। प्रेजेंट सिंपल का मतलब नॉर्मल, ही स्लीप्स। ये इसलिए कराता हूं मैं कि अपन को थोड़ा बहुत क्या इस बारे में नॉलेज रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Identify the tense, uh, used in the underlined phrase. He joined the cooking school late but only in a few months had mastered the recipes. ठीक है, अपने को बताना है कि ये जो हेड मास्टर्ड है ना, ये कौन सा टेंस है। हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म कौन से टेंस में आती है, बस यही पूछा है। तो हेड का मतलब हो गया पास्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म का मतलब हो गया perfect, past perfect tense, option number B बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, वन वर्ड्स। देखिए आज के वन वर्ड्स बहुत स्पेशल है, बहुत ही स्पेशल। चलिए देखते हैं कौन एकदम सही करता है। हाँ, one who lends money, uh, at a high speed. हाँ, फटाफट से बताना है। One who lends money at a very high rates. हाँ, फ्लोरिस्ट, यूसुरर, चौफर या फिर वीनियल। फटाफट बताना इसका आंसर क्या होगा। हाँ, एक ऐसा पर्सन जो बहुत ही हाई रेट पे पैसा देता है, usurer, option number B usurer is the right answer. Florist का मतलब होता है फ्लावर वाला, चौफर का मतलब होता है, आ, जो हाई फाई गाड़ियां का इस्तेमाल करता है, हाँ, एक तरह से ड्राइवर। चौफर की स्पेलिंग तो याद रखनी ही है। हाँ, इसका आंसर हो जाएगा यूसुरर, जो बहुत महंगे रेट पे पैसा देता है। एक ऐसा पर्सन जो, आ, वोटिंग पैटर्न को स्टडी करता है, ठीक है, तो वोटिंग पर्सन को स्टडी करने वाले को सेफोलॉजिस्ट कहते हैं, और स्टडी की बात करें तो उसे सेफोलॉजी कहते हैं। हाँ, इसका आंसर है option number C, psephologist. Next question पे चलते हैं।
A nursery where children are cared for while their parents are at work. ठीक है, एक ऐसी जगह जहां पे, आ, पेरेंट्स तो काम पे जाते हैं, हाँ, लेकिन, आ, जो बच्चे हैं वो उनको छोड़ देते हैं। होम, क्रेच, स्कूल या फिर फ्लेच, क्या इसका आंसर है बताना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है ये वाला। हाँ, क्रेच कहते हैं उसे, ठीक है, क्रेचे नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं इसे, creche. Next question, a person employed to drive a private और हायर्ड कार। ठीक है, एक ऐसा पर्सन, आ, जो प्राइवेट और हायर्ड कार चलाते हैं, हाँ, तो उसे चौफर कहते हैं। C H A U F F E U R, E U R थोड़ा सा ध्यान रखना है। हाँ, एक्सट्रीम ओल्ड एज, बहुत ही ज़्यादा ओल्ड एज हो जाती है किसी की, तो एक आदमी जो है, आ, आ, क्या कहते हैं, बेवकूफ़ों की तरह बिहेव करता है। ठीक है, हाँ, इसे कहते हैं सटिया जाने वाली एज। ये सभी की लाइफ में आती है, ठीक है, आएगी ही, जो, आ, ज़्यादा लंबे समय तक जिएगा उनके ही, है ना। हाँ, तो इम्बेसिलिटी और सेनिलिटी का मतलब है कि वीकनेस आ जाना, बॉडी का जो चमड़ी होती है वो ऐसे लटकने रहना। हाँ, डोटेज एज, इसी चीज को हम क्या कहते हैं, डोटेज एज। हाँ, डोटेज एज का मतलब यही होता है, ठीक है। और सुपर एन्यूटेशन का मतलब अप्रचलित, ओल्ड डेटेड, इसे हम क्या कहते हैं, ओल्ड डेटेड या फिर ऑब्सोलेट। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। One who does not makes mistake, खतरनाक, एक ऐसा पर्सन जो कभी गलतियां ही नहीं करता। देखो, एक होता है पेसिमिस्ट जो हमेशा नेगेटिव सोचता है, एक होता है पॉजिटिव जो हमेशा ऑप्टिमिस्ट होता है, ठीक है। हाँ, आ, one who does not makes mistake का मतलब यहां पे है इनफेलिबल। इनफेलिबल का मतलब, हाँ, साठ आ जाना, हाँ हो सकता है सठ, साठ आ जाना, हाँ। आ, फेलिएबल का मतलब होता है one who does not make mistake, मतलब कभी भी गलती नहीं करता। और हाइपोक्राइट का मतलब होता है पाखंडी, फेक, इम्पोस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, एक ऐसा written statement, uh, about someone's character usually provided by an employer. हाँ, इसका काम जो है सही नहीं है, इसका काम क्या है, हाँ ठीक है, ठीक है, तो इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, testimonial. Option number A, testimonial is the right answer. हाँ, एक रिटन स्टेटमेंट है about some, someone character usually provided by an employer. Next question, A speech delivered without previous preparation, हाँ, बिना तैयारी का भाषण जो है क्या होता है? सोल्यूलोक्यू का मतलब होता है जो खुद से ही बात करता है। एक्सटेम्पोर का मतलब होता है एक, आ, बिना तैयारी का भाषण, एक्सटेम्पोर कंपटीशन भी रखा जाता है। हाँ, एक्सप्रेशन का मतलब होता है, आ, क्या कहते हैं, हाँ बिल्कुल ही, आ, वो क्या कहते हैं, भाव प्रकट करना। और रियोट्रिक का मतलब होता है कविता के रिलेटेड कुछ। एक ऐसी long journey specially by sea, sea के द्वारा जो लॉन्ग जर्नी है उसे हम क्या कहते हैं? फ्लाइट, वोएज, ओडिसी या फिर सफारी। फटाफट से बताना है इसका आंसर क्या है। हाँ जल्दी से बताना है, राइट, फटाफट बी। हाँ, voyage is the right answer, option number B. हाँ, voyage is the right answer. Next question पे चलते हैं। A person who kills somebody specially for political reasons is called. एक ऐसा पर्सन जिसी, जो किसी को पॉलिटिकल रीजंस की वजह से मार देता है उसे हम क्या कहते हैं? क्रिमिनल तो क्रिमिनल हो गया। एसेसिन का मतलब, एसेसिनेशन का मतलब यही होता है, ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A person who is appointed by two parties to solve a dispute. एक ऐसा पर्सन जो दो पार्टीज के बीच में, आ, डिस्प्यूट को सॉल्व करवाता है उसे हम क्या कहते हैं? जज, आर्बिट्रेटर, एडवोकेट या फिर बैरिस्टर। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, हाँ फटाफट बताना है। बिल्कुल आर्बिट्रेटर पर्सन होता है जो दो जनों के बीच में सुलह कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ा आर्बिट्रेटर यूएसए माना जाता है, चाइना बनना चाहता है बट हाँ। A person who is pure and clean, एकदम साफ सुथरा आदमी, हाँ उसे हम क्या कहते हैं? इमैकुलेट, नीट, क्लीन या इररिवोकेबल। नीट एंड क्लीन का मतलब तो साफ सुथरा होता है, बट इसका आंसर ये नहीं है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इमैकुलेट। हाँ, इररिवोकेबल का मतलब जिसे हम रोक नहीं सकते, मतलब जिसे बदला ना जा सके, irrevocable. A person who is very selective, uh, disgusted, disgusted easily and is hard to please. बहुत ही ज़्यादा नखरे करने वाला पर्सन जिसको बार-बार हमको मनाना पड़ जाए, वो उस पर्सन को हम क्या कहते हैं? हाँ, हर चीज़ में जो नखरे करता है उसे हम कहते हैं फास्टिडियस। क्या कहते हैं? फास्टिडियस। मिसएंथ्रोपी का मतलब होता है हेटर ऑफ मैनकाइंड। सेलेक्टर मतलब जो सेलेक्ट करता है, और एम्बिगुअस का मतलब होता है not clear, ठीक है, अस्पष्ट कहना। तो इसका आंसर है fastidious. Next question, Decision that can not be taken back, एक बार पास हो गया तो अब उसके बाद वापस नहीं ले सकते। जैसे हमारे शब्द, शब्द है, है ना, what we are speaking is irrevocable, वापस हम अपने मुंह के अंदर नहीं ले सकते बातों को, एक बार गलत बोल दिया तो बोल दिया, राइट। तो इसका आंसर है इररिवोकेबल। रिजिड का मतलब होता है कठोर, कठोर का ऑपोजिट होता है फ्लेक्सिबल। इररिवोकेबल की स्पेलिंग भी ध्यान रखिएगा। एक ऐसी government in which all religions are honoured, यानी कि हर रिलीजन के पर्सन को ऑनर मिलता है, ऐसा कौन सा है? फटाफट से बताना है। हाँ, फैनेटिक, सेक्युलर, बिल्कुल इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी है, सेक्युलर। ठीक है, कैथोलिक मीन्स क्रिश्चियन हो गया, फैनेटिक का मतलब आ, कट्टर हो गया, प्रोग्रेसिव का मतलब कंटिन्यूस एफर्ट। एक ऐसी जगह जहां पे सब कुछ परफेक्ट है, a place where everything is perfect. बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है ये, जल्दी से बताना है आपको। हाँ राइट, एक ऐसी जगह जहां पे सब कुछ परफेक्ट है, राइट। हेवन, प्लेटून, कॉस्मोस या फिर उटोपिया। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उटोपिया। ठीक है, D is the right answer. Next question पे चलते हैं। A sneering person who always finds faults, एक ऐसा पर्सन जो हमेशा फॉल्ट ही, मतलब कि ये इस, इससे सही नहीं है, ना ना ये भी गलत है, हाँ कोई अच्छा काम भी करता है तो भी उसको गलत कर देता है, ऐसे लोग बहुत सारे लोग होते हैं। हाँ, क्यूपिड का मतलब तो लवर होता है, ठीक है। क्लेप्टोमेनिया का मतलब मैडनेस फॉर स्टीलिंग, यानी कि चोरी करने का पागलपन, ठीक है। क्रोन अलग चीज हो गई, इसका आंसर है साइनिक। साइनिक का मतलब है सनकी पर्सन, जिसको किसी भी चीज में अच्छा नहीं लगता, हमेशा फॉल्ट पैदा करता रहता है। C is the right answer. Next question, एक ऐसा इंसेक्ट जिसकी खूब सारे लेग्स हैं, ये आपको ऑड वन आउट करना है और आंसर करना है। सिंपल सा क्वेश्चन है ये। हाँ, सेंटीपिड का मतलब क्या होता है? हाँ, आ, एक ऐसा इंसेक्ट जिसके खूब सारे लेग्स है। मैमल का मतलब होता है आ, जो लिविंग वंस को आ, जन्म दे सकता है, उसे मैमल। हाँ राइट। हर्बीवोरस का मतलब है ग्रीन प्लांट्स जो खाता है, और वर्टिब्रेट जिसकी रीढ़ की हड्डी होती है। Next question, the study of birds, birds की स्टडी करने को हम कहते हैं ऑर्निथोलॉजी, ठीक है, ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, A speech made to oneself, हाँ, इज दिस लाइव रिकॉर्डिंग? ना ना, लाइव रिकॉर्डिंग नहीं है, लाइव ही है ये, हाँ बेफिक्र रहे। हाँ, एक ऐसी स्पीच जो मेड टू वन सेल्फ, यानी कि जो खुद से ही बोलता है, ठीक है, डायलॉग, स्पीच, सॉलिलॉक्यू या फिर मोनोलॉग। सॉलिलॉक्यू का मतलब है जो खुद से ही बातें करता है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल परफेक्ट। हाँ, मोनोलॉग जो स्टार्टिंग के अंदर होता है किसी गाने में, हाँ right. Next question, one who walks in one's sleep, आपके एग्जाम का क्वेश्चन, ठीक है, Jharkhand Judiciary का पास्ट ईयर का क्वेश्चन है ये। हाँ, जो नींद में चलता है उसे हम क्या कहते हैं? आई थिंक पिछली बार का ही है ये क्वेश्चन। सोमनम्बुलिस्ट, क्या नाम है इसका? Option number B, somnambulist. Next question पे चलते हैं। और इग्नोरेंट का मतलब होता है लैक ऑफ नॉलेज, जिसकी नॉलेज बहुत ही कम है, lack of knowledge. Next question, a writer who steals ideas from other, एक ऐसा राइटर जो दूसरे लोगों का काम चुरा लेता है उसे हम क्या कहते हैं? जल्दी से बताना है। हाँ, प्लेगियरिस्ट। देखिए प्लेगियरिज्म का मतलब होता है साहित्यिक चोरी, किसी का काम चुराना, उसी को हम ऑप्शन नंबर ए प्लेगियरिस्ट कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी का मतलब क्या होता है? डिले का मतलब तो बिल्कुल ही अलग हो गया, हाँ, ऑफिशियलनेस का मतलब भी अलग हो गया। रेड टेपिज्म का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा ऑफिशियल फॉर्मेलिटी होना। और ये तो एक आ, सीरियल आता था ऑफिस ऑफिस, वही है ये रेड टेपिज्म। ठीक है, जान पूछ के देर करना, ठीक है, लेट करना, ऑफिशियल प्रोसीजर्स को बढ़ाना। एक ऐसा गेम जिसमें कोई भी नहीं जीता, इतना टफ क्वेश्चन, ठीक है। हाँ, a game in which no one wins, तो ये है drawn, option number B drawn is the right answer. हाँ, एबेंडॉन नहीं है, पोस्टपोन्डेड नहीं है, ऑब्सोलेट भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, ड्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, अगला question, when will you hand dash your assignment, तुम अपना असाइनमेंट कब सबमिट करोगे? ठीक है, तो हैंड इन का मतलब होता है, हैंड इन का मतलब टू सबमिट, Hand back, hand into नहीं होता है, हैंड डाउन भी नहीं होता है। हैंड डाउन का मतलब तो लिखना, ठीक है। हाँ, कब तुम सबमिट करोगे तो हैंड इन होगा। इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है, बिल्कुल perfect. Next question, a new minister has taken dash after the election. और आज की क्लास में मैं आपके थोड़े से डाउट्स भी सुनूँगा, आपकी प्रॉब्लम्स भी सुनूँगा। हाँ, अभी दो मिनट बाद, ठीक है। हाँ, a new minister has taken over, has taken over after the elections. Next question, there is a bridge dash the river. देखिए ब्रिज कभी भी आ, रिवर के ओवर नहीं होता है, गलत है ये, हमेशा अक्रॉस होता है, ठीक है, अक्रॉस, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हाँ, वो अच्छा लगता है बोलने में ओवर, बट है नहीं, अक्रॉस ही होगा आंसर, ठीक है। There is something wonderful dash him, यानी कि उसके बारे में सचमुच कुछ वंडरफुल है। फटाफट बताना इसका क्या होगा। हाँ, there is something wonderful about him, there is something wonderful about him, ठीक है, बिल्कुल सही है। हाँ, ये टेलीग्राम ग्रुप है Surya sir underscore English, इस पे इसकी पीडीएफ मिलती है। कल भेज नहीं पाया, पेन ड्राइव यहीं भूल गया था, इसीलिए आज दोनों की साथ में भेज दूँगा। इधर से आप डायरेक्ट मेरे से संपर्क कर सकते हैं। हाँ, ये है बड़ी क्लास कल की जो आपको देखनी है। अब आप अपने डाउट पूछिए, डाउट में आप किसी भी तरह की बात पूछ सकते हैं, ठीक है। फटाफट से आप अपने जो प्रॉब्लम्स आ रही है, आपके लास्ट दिन बचे हैं कुछ, इसीलिए हाँ, फिर प्रीलिम्स हो जाएगा, मेंस की तैयारी करेंगे अपन। कल वाली क्लास, यस, कल वाली क्लास और परसों वाली क्लास दोनों वाली झारखंड के लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ, समझ लीजिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, हाँ, लेकिन ये है कि टाइम का वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। सर ये ओपन नहीं होता टेलीग्राम ग्रुप, ऐसा कैसे हो सकता? आप मुझे मैसेज कर दीजिए हाय, और मैं आपको बता दूँगा। इंग्लिश वीक है, परसों की क्लास देख लीजिए। जिसको इंग्लिश नहीं आती उसके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसको इंग्लिश आती है हाँ उसके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है, क्योंकि क्या है कि जिसको इंग्लिश आती है उसको भी टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं आती। परसों साढ़े दस या ग्यारह बजे का टाइम होगा। Sir please do current affairs revision for Jharkhand. Haryana judiciary का पेपर खत्म हो जाने दो, मैं आपके झारखंड का रिवीजन करवा दूँगा, ठीक है। हाँ हाँ, छः दिन में करा दूँगा रिवीजन। सर सेंड मैसेज नहीं होता ऑन योर टेलीग्राम, टेलीग्राम पे नहीं करना है, टेलीग्राम के अंदर लिस्ट आती है ना लोगों की, उसको करना है, ठीक है। हाँ राइट जी, बाकी सबके तो होता है, बाकी सबके सब है ना टेलीग्राम पर मेरे, फटाफट से बताएँ। हाँ Right, if you log in and like it do it. ना ना, लॉग इन करने की जरूरत ही नहीं है, बिना उसके ही हो जाएगा। हाँ राइट, ओके, ठीक है। और ये तुम्हारे लोगों के लिए सबसे समझ लीजिए एक तरह से अमृत है ये। हाँ ठीक है, अमृत है ये वाली क्लास आप लोगों के लिए। English grammar class, best tips and tricks है इसमें, और अलग लेवल की क्लास लूंगा, बिल्कुल नेक्स्ट लेवल क्लास होने वाली है ये। Sir I have deviated a little from the topic, there is no mention of साल judiciary in the Bihar annual exam calendar. साल भी है बिहार जुडिशरी? मुझे भेजो टेलीग्राम पे, मैं आपको बताता हूँ, एक एक चीज का पता करके बताता हूँ। हम्म, ओके, हाँ चलिए फिर तो मिलते हैं हम कल फिर से, हाँ आ, क्लास के अंदर। Thank you, have a nice day and God bless you. Thank you.